नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। पुरानी कहावत है, सिर मुड़ाते ओले पड़े। ठाकरे परिवार के उद्धव ठाकरे सरकार क्या बना रहे हैं, जहां तहां से उनको चुनौती मिलनी शुरू हो गई है। पहले पार्टी कार्यकर्ता पार्टी छोड़ने लगे। इस इससे पहले जो है औरंगाबाद के बेगमपुरा में एक शिकायत दर्ज कराई गई थी कि ये बेमेल गठबंधन है, चुनाव किसी और के साथ लड़े, सरकार किसी और के साथ बना रहे हैं, लिहाजा इनके खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया जाए। और ये जो बेगमपुरा थाने में शिकायत लेकर के पहुंचे थे, उनका नाम रत्नाकर चौरे है। पुलिस तो खैर इस पे क्या कार्रवाई करेगी, लेकिन सबसे बड़ी बात है और उद्धव सरकार के लिए एक संकट की भी बात है कि ये मामला अब Supreme Court पहुंच गया है और Supreme Court में इस बात को चैलेंज किया गया है कि ये POST POLL ALLIANCE जो बना है और जो सरकार बन रही है, इसको बनाने का इन लोगों के पास नैतिक और कानूनी अधिकार ही नहीं है। शिवसेना ने बीजेपी के साथ मिलकर के चुनाव लड़ा था, मतदाताओं से बीजेपी और शिवसेना के संयुक्त गठबंधन के आधार पर वोट मांगा गया था, लेकिन जैसे ही वो चुनाव जीत करके आए, वो एनसीपी और कांग्रेस के साथ मिलकर के सरकार बनाने लगे। ये असंवैधानिक है, ये मतदाताओं के साथ सीधे सीधे धोखाधड़ी है। खास बात यह है कि ये Supreme Court में सुनवाई के लिए इनलिस्ट हो गई है ये याचिका, और इस याचिका पे वही बेंच सुनवाई करेगी जिसने कि पूरे महाराष्ट्र संकट को लेकर के सुनवाई की थी, यानी कि आ, जो जस्टिस रमन्ना हैं, जस्टिस रमन्ना, जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस अशोक भूषण की वो यही बेंच कल जो है इस मामले पे सुनवाई करेगी। तो बेशक Supreme Court क्या इस पे फैसला करता है तो देखने वाली बात होगी, लेकिन जिस तरीके से औरंगाबाद के बेगमपुर थाने में ये मसला गया और उसके बाद सीधे Supreme Court में आया है, ये आगे बहुत बड़े बहस को जन्म देने वाला है। बहस इस बात पे होनी है कि क्या ये राजनीतिक दलों को अधिकार है कि वो मतदाताओं को एक तरह से मूर्ख बनाएं, उनके साथ चीटिंग करें, चुनाव किसी और के साथ लड़ें और सरकार किसी और के साथ बनाएं। जब आप चुनाव में जाते हैं तो आप वोट मांगते हैं पहले वाले गठबंधन के आधार पे, यानी कि बीजेपी और शिवसेना ने साथ मिलकर के वोट मांगा था, और जब जीत करके आते हैं तो सिर्फ सीएम की कुर्सी के लिए आपने उन लोगों के साथ सरकार बनाने की ठान ली और सरकार बनाई जिनके खिलाफ आप चुनाव लड़े थे, जिनके खिलाफ आप नारेबाजी कर रहे थे, आंदोलनबाजी कर रहे थे, जिनके खिलाफ आप मुद्दे गिना रहे थे। तो क्या ये मतदाताओं के साथ धोखा नहीं है? देखिए, Supreme Court हो सकता है कि टेक्निकल आधार पे इसे इसको खारिज कर दे, लेकिन ये बहस का मुद्दा बनेगा। बेशक जो है आगे चल करके कितने दिनों बाद इस पे कानून बनता है, क्या होता है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन जो सवाल उठ रहा है और सवाल सिर्फ थाने से लेकर के और सीधे Supreme Court तक पहुंचा है, ये सवाल कुछ करेगा ज़रूर, क्योंकि ये वास्तव में मतदाताओं के साथ धोखाधड़ी है, चीटिंग है। और राजनीतिक दलों को ये छूट नहीं होनी चाहिए कि आप चुनाव किसी और के साथ लड़ें और सरकार किसी और के साथ बनाएं, और जिन लोगों के खिलाफ चुनाव लड़ें उन्हीं लोगों के साथ मिल करके सरकार बनाएं। किस लिए? तो सिर्फ सीएम की कुर्सी के लिए।
तो जहाँ तक कानून की बात है तो कानून की कसौटी पे इसको कसेंगे तो संभवतः हो सकता है कि ये मामला खरा ना उतरे, क्योंकि इसको लेकर के कोई बहुत क्लियर कट नियम कानून नहीं है। डिफेक्शन ला तो बना कि दल बदल टू थर्ड से नीचे लोग नहीं कर पाएंगे, सदस्यता चली जाएगी, लेकिन सैद्धांतिक आधार पे pre election, pre poll alliance और POST POL ALLIANCE ये दोनों बनते रहे हैं। लेकिन उस कंडीशन में इसकी आलोचना होती है जब आप 180 डिग्री पे विरोधी दलों के साथ हाथ मिला लेते हैं। शिवसेना ने क्या किया है, कांग्रेस और एनसीपी के साथ जो 180 डिग्री पे इसकी नीतियों से एकदम मत भिन्नता रखते हैं, मतभेद रखते हैं, उनके साथ हाथ मिला लिया और अब वो सरकार बनाने जा रही है। उद्धव ठाकरे इसका नेतृत्व करेंगे। तो स्वाभाविक सी बात है कि उंगली तो उठेगी, जहाँ तहाँ से इसको चैलेंज भी किया जाएगा। आ, कोर्ट कानूनी कसौटी पे कसता है, आ, खारिज भी हो जाएगी आज का, ये भी संभव है, बट बहस अब इस पे छिड़ गई है और बहस यदि छिड़ी है तो और बात शुरू हुई है तो बात ये दूर तलक जाएगी, चाहे इसमें जितना समय लगे। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।